सो हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं एक और नए और अमेजिंग वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही गर्मा गर्म रूम हीटर बनाने वाले हैं। यहां पर आप देख सकते हैं कि ये जो रूम हीटर है इसे आप बहुत ही आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं और बहुत ही कम खर्चे में। इसमें छोटे छोटे चार जो है हीटिंग एलिमेंट लगे हुए हैं जो कि कम खर्चे में आपको मिल जाएंगे। और इसका जो बॉडी है उसको मैंने मिट्टी के बर्तन से बनाया है। दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं कि एक फैन लगा हुआ है जिससे कि इसकी जो इसमें जो गर्म हवा होगी वो ऊपर की तरफ आएगी और आपके रूम को जो है गर्म करेगी। और यहां पर एक मोबाइल चार्जर की सर्किट लगी हुई है जिससे कि ये जो पूरा सिस्टम है वो ऑपरेट होगा। बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं बहुत ही कम खर्चे में। वीडियो में मैंने एक एक स्टेप एक्सप्लेन किया है कि आप इसे कैसे बनाएंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन दबा दीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, हमें INSTAGRAM पर भी फॉलो कर लीजिए, INSTAGRAM का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं, लेट्स मेक it.
तो दोस्तों इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक मटके का ढक्कन यूज कर रहा हूँ और ये जो ढक्कन है ये आपको कुम्हार के शॉप पे बहुत ही आसानी से दस रुपए का मिल जाएगा। और ये जो है हर जगह मिलता है, कोई ये बहाना नहीं बनाएगा कि मेरे यहाँ नहीं मिल रहा है। तो इसको हम जो है उल्टा कर देंगे और इसके ऊपर हम लगाएंगे एक छोटा सा सीपीयू फैन। और ये जो फैन है ज़्यादातर सिस्टम्स में जो है एग्जॉस्ट के लिए लगा होता है, तो हम जो है इसे यहाँ पर लगाएंगे। और ये जो फैन है इसका डायमेंशन कितना है मैं यहाँ पर आपको दिखा दे रहा हूँ, लगभग छः छः सेंटीमीटर का है। तो छोटा ही सीपीयू फैन है, आपको बहुत ही आसानी से चालीस से पचास रुपए के बीच में मिल जाएगा। और इसको हम जो है कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगाएंगे दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके लिए मैं जो है यहाँ पर मार्किंग करूंगा और आपको मार्किंग करना है और उसी के अनुसार ये जो हमारा कैप है ना उस पर कटिंग भी करनी है। तो चलिए फटाफट से इस पर जो है मार्किंग कर लेते हैं और मार्किंग करने के बाद कटिंग भी कर लेते हैं। फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो हमारा एग्जॉस्ट फैन है या फिर सीपीयू फैन है कैसे यहाँ पर लगेगा। तो यहाँ पर मैंने मार्किंग कर ली है। अब चलिए इसकी कटिंग भी कर लिया जाए। तो कटिंग इसकी राउंड में होगी ताकि ये जो एग्जॉस्ट फैन है उसका पूरा हिस्सा अंदर ना चला जाए। तो चलिए फटाफट से इसकी कटिंग कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी कटिंग मैंने कर ली है और एकदम जो है राउंड शेप में इसकी कटिंग की है। आप भी बहुत ही ईजिली इसकी कटिंग कर सकते हो, किसी आरी वारी से एक बार छेद करके कहीं पर तोड़ दीजिए ऊपर से और उसी के अनुसार कटिंग कर लीजिए। तो ये जो सीपीयू फैन है इसका प्रोपेलर जितना बड़ा है हमने कटिंग भी उतनी ही बड़ी की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर इस पे लग जाएगा। और इसको चिपकाने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ एमसील का। आप जो है फेविक्विक वगैरह से भी चिपका सकते हो, लेकिन उतना ज़्यादा जो है टिकाऊ नहीं होगा फेविक्विक से, और ग्लू गन से भी चिपकाने पर हो सकता है कि ग्लू गन पिघल जाए, इसीलिए मैं यहाँ पर एमसील का यूज कर रहा हूँ। तो एमसील के दोनों पार्ट को कुछ इस तरीके से मिलाकर अच्छे से एक दूसरे में मिक्स करना होता है, जो कि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। तो चलिए फटाफट से इसको मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मिक्स हो चुका है। अब हमें इसको जो है थोड़ा थोड़ा ही ये जो हमारा फैन है, ये जो एग्जॉस्ट फैन है उस पर लगाना होगा। तो चलिए फटाफट से इस पर लगाना शुरू करते हैं। तो मुझे लगता है कि ये जो हमारा एग्जॉस्ट फैन है ये हमने उल्टा लगा दिया है, ये जो है दूसरी तरफ का होना चाहिए। चलिए इसको पलट देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पलट दिया है और एमसील इसके चारों तरफ लगा दिया है। हुआ क्या था कि मैंने सोचा था कि इसके जो वायर्स के कनेक्शन है उसको पलट देंगे तो ये उल्टा चलने लगेगा, जैसे कि हमारे डीसी मोटर जो होते हैं वो चलने लगते हैं। लेकिन ये जो फैन है इसमें ऐसा नहीं होता है, इसमें आप पॉजिटिव को पॉजिटिव और नेगेटिव को नेगेटिव में लगाएंगे तभी चालू होगा, नहीं तो नहीं चालू होगा। बाकी सारे मोटर होते हैं कि वो जो है रिवर्स चलने लगते हैं, लेकिन ये जो है नहीं चलता है। ये बात मैं थोड़ा सा भूल गया था, तो यहाँ पर मैंने इसको पलट दिया है। एक बार मैंने लगा लिया था, फिर मैंने पलट दिया है, फिर से एमसील यहाँ पर लगा देते हैं। अभी सूखा नहीं था एमसील, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एमसील लग गया है और ये जो प्रोपेलर है उसके ऊपर आ गया है। इस पर जो है एरो भी बना था, मैंने थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया, इस पर एरो भी बना था कि हवा जो है किस तरफ से किस तरफ को जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो फैन है वो अच्छे तरीके से इस पर फिक्स हो गया है। अब चलिए इसको सूखने देते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे कि एमसील को सूखने में जो है चार से पाँच घंटे लग जाते हैं, तब तक आपको वेट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो एमसील है वो सूख कर एकदम पत्थरनुमा हो गया है। अब ये जो हमारा फैन है वो नहीं निकल सकता। अब ये जब निकलेगा तो ये जो हमारा ढक्कन है इसको तोड़ कर ही निकलेगा। अब चलिए इसके सबसे अहम पार्ट पर आते हैं, यानी कि इसका हीटिंग एलिमेंट तैयार करते हैं। तो इसके हीटिंग एलिमेंट को बनाने के लिए मैं यहाँ पर सोल्डरिंग आयरन के पैंतीस वाट का एलिमेंट का यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं जो है चार पांच खरीद कर लाया हूं और ये पैंतीस पैंतीस वाट के सोल्डरिंग आयरन एलिमेंट है जो कि बहुत ही आसानी से आपको दस रुपये में मार्केट में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो हो गए, तीन हो गए, मैं यहाँ पर चार यूज करूंगा, ठीक है। तो चार ठीक रहेगा क्योंकि चार भर का जो हमारा कैप है उसमें जगह भी है। तो यहाँ पर तीन मैंने निकाल लिया है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसे हम कैसे लगाएंगे। तो ये दोस्तों हमारे सोल्डरिंग आयरन के जो हीटिंग एलिमेंट है इसको हम कुछ इस तरीके से लगाएंगे कि ये जो है ऊपर में रहे और जब हम इस फैन को चालू करें तो ये जो है गर्म हो और गर्म हवाएं हमेशा ऊपर की तरफ आती रहे। तो यहाँ पर एक और ले लेते हैं और इसको जो है हम चारों को एक साथ फिक्स करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास पैंतीस पैंतीस वाट के चार सोल्डरिंग आयरन एलिमेंट हो गए और यहाँ पर हम एक साइकिल के व्हील का स्पोक यूज करेंगे और इस स्पोक में हम सोल्डरिंग आयरन के एलिमेंट्स को कुछ इस तरीके से फंसा देंगे। और ये जो सोल्डरिंग आयरन के एलिमेंट्स होते हैं इसकी खास बात ये होती है कि इसमें जो है करंट नहीं आता है। इसको आप किसी तरह से छू दीजिए, इसमें करंट नहीं आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये चारों एलिमेंट्स जो है कुछ इस तरीके से लग चुके हैं। अब इसको जो है हम अपने अनुसार नाप कर आपको थोड़ा सा गहराई में भी रख सकते हैं, मैं यहाँ पर ऊपर ही रखूंगा। तो इसको नाप कर हम कटिंग कर लेंगे इस स्पोक का। तो चलिए इसको यहाँ से हम जो है काट लेते हैं और फिर मैं दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको मैंने दो भागों में कर दिया था और दो भागों में करके मैंने कॉपर के वायर से इसको ऊपर और नीचे काफ़ी अच्छे से यहाँ पर फंसा दिया है ताकि हमारा सोल्डरिंग आयरन का एलिमेंट जो है वो हिले ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब ये जो है काफ़ी अच्छे से यहाँ पे लग जाएगा। तो दोस्तों अब जो है आप इसका कनेक्शन कैसे करेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये जो आप देख रहे हैं जिनमें मोतियां लगी हैं ये वायर्स हैं, मोतियां इसमें इंसुलेशन के लिए लगी होती है ताकि जो है करंट वरेंट ना लगे। तो यहाँ पर चार ऊपर के और चार नीचे के वायर को हम कुछ इस तरीके से ले लेंगे, ठीक है।
और फिर हम इन वायर्स को काट कर पहले छोटा करेंगे और छोटा करने के बाद चारों को एक साथ कर लेंगे। तो चलिए फटाफट से पहले कटिंग कर लिया जाए इन चारों को और इन्हें छोटा कर लिया जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक तरफ के चारों वायर जो है छोटे हो चुके हैं। अब इन चारों वायर के जो अंदर के मेटल के वायर निकलेंगे उन सभी को कुछ इस तरीके से हम एक साथ कर देंगे, ठीक। और आपको ऊपर और नीचे के वायर को मिक्स नहीं करना है एक भी, ठीक है। ऊपर वाले ऊपर कनेक्ट होंगे सारे और नीचे वाले नीचे कनेक्ट होंगे सारे। तो चलिए दूसरे वाले को भी हम कटिंग कर लेते हैं। इसमें बहुत सारी मोतियां निकलेंगी, थोड़ा सा इसका लेयर हटा देना है और नीचे वाले को भी कुछ उसी प्रकार से कनेक्ट कर देना है चारों को एक साथ, जिस प्रकार से ऊपर वाला कनेक्ट हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि लगभग जो है मैंने चारों को एक साथ कर दिया है। अब इस पे जो है हमें वायर्स भी सोल्ड करने होंगे, ठीक। तो यहाँ पर पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, आप गलती मत कीजिएगा, चारों एक तरफ के एक साथ और चारों एक तरफ के एक साथ करने हैं, ठीक है। अब इनको थोड़ा सा और लंबा करना होगा, हमें वायर्स चाहिए होंगे। तो चलिए वायर्स को लाते हैं और वायर्स को इसमें कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास कुछ वायर्स हैं, ये अच्छे वायर्स हैं, अच्छे क्वालिटी के वायर्स हैं, तो इस पर ये चल जाएगा। अगर आपके पास कुछ इस तरह के वायर नहीं है तो मार्केट से आप जो है खरीद कर ला सकते हो। तो मैं यहाँ पर छोटा सा पार्ट ही लूँगा वायर का और उसको मैं इसमें कनेक्ट करूँगा। तो चलिए दोस्तों इन दोनों वायर्स को हम इसमें फटाफट से कनेक्ट कर देते हैं। और मैंने दो रंग के वायर लिए हैं, एक रेड और ब्लैक। आप चाहो तो दोनों एक ही रंग के रेड कलर के वायर ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पर हमें एसी करंट से चलाना है इसको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों वायर कनेक्ट हो चुके हैं। अब इन पे मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ। तो जो हमारे सोल्डरिंग एलिमेंट के वायर होते हैं उन पे सोल्डरिंग नहीं होती, लेकिन जो वायर हमने इस पे कनेक्ट किए हैं उस पर सोल्डरिंग हो जाएगी, तो अच्छे से पकड़ लेगा। और यहाँ पर मेरे पास हीट श्रिंक ट्यूब है, जिसको कि हम कुछ इस तरीके से इस पर चढ़ा देंगे ताकि जो है कोई भी शॉर्ट सर्किट वगैरह का खतरा न रहे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे roomheater का सबसे मेन पार्ट यानी कि हीटिंग एलिमेंट, जिससे कि हमें गर्मी मिलेगी, वो जो है बनकर तैयार हो चुका है। और इसको हम यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते होंगे कि जो हमारे साइकिल के स्पोक्स हैं, इसको हमें ये जो हमारा कैप है, मतलब कि ये मटके का ढक्कन है, उसके अंदर डालना होगा। तो इसको हम यहाँ पर मार्किंग लगा लेते हैं ताकि वहाँ पर हम छेद बना सकें और ये स्पोक्स है उसके अंदर डाल सकें, ताकि काफ़ी अच्छे से हमारा हीटिंग एलिमेंट इसमें फिक्स हो जाए। आप चाहो तो ऐसे भी जो है एमसील से चिपका सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर छेद बना देता हूँ ताकि और भी ज़्यादा अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो जाए। और यहाँ पर एक और छेद मैं बना देता हूँ ताकि वायर्स को हम इस छेद के थ्रू बाहर निकाल सके। तो चलिए फटाफट से इसमें जो है छेद बना लिया जाए और छेद बनाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये वही जो है ड्रिल मशीन है जिसको कि मैंने आपको एक वीडियो में बनाकर दिखाया था। बहुत ही अच्छे से ये काम करती है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने आसानी से इसमें जो है छेद कर दे रही है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने पूरे प्रॉपर तरीके से यहाँ पर चारों पांचों छेद को बना लिया है। अब चलिए इन दोनों वायर्स को हम इसके थ्रू बाहर निकाल देते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा हीटिंग एलिमेंट है काफ़ी अच्छे से ये जो हमने होल्स बनाए हैं उसके ऊपर इस तरीके से लग जाएगा। ये जो हमारा रॉड है थोड़ा सा छोटा पड़ गया, वरना ये जो है आर पार हो जाता, लेकिन तब भी ठीक है। हम यहाँ पर इन चारों रॉड को जो है यहाँ पर कुछ इस तरीके से एमसील से चिपका देंगे। बहुत ही थोड़ा थोड़ा एमसील लगाना है और काफ़ी अच्छे से ये जो हमारा हीटिंग एलिमेंट है इसमें फिक्स हो जाएगा। और फिक्स हो जाने के बाद इसको हम थोड़ी देर सूखने देंगे ताकि एमसील जो है अच्छे से सूख जाए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एमसील वगैरह काफ़ी अच्छे से सूख गया है, हीटिंग एलिमेंट हमारा अच्छे से लग गया है। अब आपको मेन चार वायर मिलेंगे, दो वायर जो कि फैन चलाएंगे और यहाँ पर दो वायर जो कि हमारे हीटिंग एलिमेंट को जो है हीट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा फैन है उसमें चार जो है स्क्रू कसने के लिए होल्स बने होंगे, ठीक। वहाँ पे हम कुछ इस तरीके के चौड़े माथे वाले जो स्क्रू है कुछ इस तरीके से हम लगाएंगे और इसको पूरा नहीं कसना है, हल्का हल्का ही कसना है ताकि ये जो है एक स्टैंड की तरह यहाँ पर स्टेब्लिश हो जाए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन कस चुके हैं, एकदम एक बराबर पे कसिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चारों जो है अच्छे से कस चुके हैं। तो अब यहाँ पर इसको समझ सकते हैं कि ये जो चारों स्क्रू हैं हमारे roomheater के, ये जो है लेग्स हो चुके हैं। इस पर काफ़ी अच्छे से जो हमारा roomheater है पूरा जो है स्टेब्लिश रहेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं जो है इसका जो लंबाई चौड़ाई है उसको मेजर कर रहा हूँ ताकि अच्छे से ये जो है हिले ना। अब ये नहीं हिल रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से जो है स्टेबल हो चुका है। अब दोस्तों हमें क्या करना है कि कनेक्शन करना है। इसके लिए हम लेंगे एक बारह वोल्ट का सस्ता वाला एडाप्टर। ये जो एडाप्टर है दोस्तों ये एलईडी ड्राइवर के रूप में मिलता है और तीस चालीस रुपए में आपको मिल जाएगा। चलिए दिखाता हूं कि इसके अंदर क्या होता है, आप इसे घर पे बना भी सकते हैं। ये जो है एक मोबाइल चार्जर की सर्किट है दोस्तों, जिसका कि जेनर डायोड बदला गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पीछे की तरफ एक जेनर डायोड लगा हुआ है जो कि 12 वोल्ट का जेनर डायोड है, ठीक। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस जेनर डायोड का जो अंदर लगा था उसका कनेक्शन काटा गया है जो कि 5 वोल्ट का था। आप भी अपने कोई भी मोबाइल चार्जर से इस तरह से जेनर डायोड चेंज करके उसे 12 वोल्ट के एडाप्टर में चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो मैं काट रहा हूँ यहाँ से डीसी मिलेगा। तो, तो यहाँ पे हम कनेक्ट करेंगे अपने फैन से आ रहे दोनों वायर को, एक ब्लैक और एक रेड, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अभी अभी जो हम, हमने वायर काटा तो उसी से हमें पता चल गया था कि कौन सा पॉजिटिव कौन सा नेगेटिव है, वहीं पे आपको कनेक्ट कर देना है। तो फैन से आ रहे दोनों वायर को हम यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव का ध्यान रख के कनेक्ट कर देंगे। यहाँ से हमें 12 वोल्ट डीसी मिलेगा जिससे कि हमारा जो फैन है वो चलने लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों वायर जो है कनेक्ट हो चुके हैं। अब जब हम एडाप्टर को पावर देंगे तो हमारा डीसी फैन चलने लगेगा क्योंकि उसका कनेक्शन हो चुका है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये जो दोनों वायर है ये हमारे हीटिंग एलिमेंट के वायर है। देखिए यहाँ से आ रहा है जो कि चारों हीटिंग एलिमेंट में बराबर रूप से यहाँ से अगर कनेक्ट कर देंगे तो पावर चली जाएगी। तो दोस्तों इस एडाप्टर में जो एसी करंट है उसे यहाँ से दिया जा रहा था, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दो रेड वायर पहले से ही कनेक्ट था। तो वहीं पे जहां पे ये दोनों रेड वायर कनेक्ट है वहीं पे हम हीटिंग एलिमेंट से आ रहे दोनों वायर को कनेक्ट कर देंगे। उसको हम काट के हटा देंगे क्योंकि वहीं पे अब हम एक दूसरा वायर भी कनेक्ट करेंगे जहां से हम इसे पावर देंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहां पर पूरा कनेक्शन हो चुका है। तो दोस्तों अब इसको पावर देने के लिए मैंने यहाँ पर एक प्लग लिया है और इसमें दो वायर जो है कनेक्ट कर दिया है और इसको हम वहीं पे कनेक्ट करेंगे जहाँ अभी अभी हमने वायर कनेक्ट किया है हीटिंग एलिमेंट का, ठीक है। तो चलिए फटाफट से वहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों अगर यहाँ पे हम पावर अगर दे देते हैं एसी करंट का, तो यहीं से एसी करंट का पावर हमारे हीटिंग एलिमेंट में चल जाएगा, जो, जो कि उसे जलाएगा। और डीसी 12 वोल्ट पे हमने कनेक्ट कर रखा है फैन का, जो कि फैन भी चलने लगेगा अगर हम यहाँ पे पावर दे देते हैं। तो चलिए इस बॉक्स में इसको लगाकर और इसको हम बंद कर देते हैं। तो दोस्तों इसका जो कनेक्शन था वो बहुत ही इजी था। चलिए मैं फिर से एक बार आपको समझा देता हूँ। यहाँ से अगर आप पावर देंगे तो ये पावर जो है यहाँ पे एसी करंट के थ्रू चला जाएगा हीटिंग एलिमेंट में, जो कि हीटिंग एलिमेंट को चलाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 12 वोल्ट का डीसी आएगा, जो कि यहाँ पर फैन को चलाएगा। तो ये जो काम है आप अपने किसी नॉर्मल मोबाइल चार्जर से भी कर सकते हो बिना कुछ उसमें चेंजिंग किए। फैन थोड़ा सा धीमा चलेगा लेकिन कोई दिक्कत नहीं होने वाला है दोस्तों, बहुत ही अच्छे से ये काम करेगा। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं और इसका खुले में ही एक बार टेस्टिंग करके दिखा देते हैं। वैसे इसको तो हम अभी ढकेंगे ही। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको जो है मैंने एसी करंट में प्लग इन किया और यहाँ पे जो है स्विच ऑन कर दिया, तो फैन जो है वो चलने लगा, जैसा कि आप साउंड सुन सकते हैं। और ये जो हीटिंग एलिमेंट है वो भी जो है हीट होने लगा। बस हमें अभी इतना ही चेक करना है, बाकी पूरी टेस्टिंग मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा। तो यहाँ पर हीट आ रहा है, ठीक ठाक हीट आ रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले हमें यहाँ पर ये जाली लगाना होगा। और ये जाली आपको जहाँ पे खिड़की वगैरह बनता है वहाँ पे बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा। तो छोटा सा टुकड़ा आप उससे मांग लीजिएगा और यहाँ पे बहुत ही ईजिली ये लग जाएगा। सिर्फ इसको लगाकर और आपको मोड़ देना है। ये जो है सेफ्टी के लिए भी हो जाएगा। वैसे करंट तो इसमें कहीं नहीं आएगा, फिर भी अगर आप हाथ वाथ सेक रहे हैं तो वो हीटिंग एलिमेंट पे न लग जाए, उसके लिए मैं यहाँ पर जाली लगा रहा हूँ। वैसे हाथ अगर हीटिंग एलिमेंट पे लग जाएगा तो करंट नहीं मारेगा, जल भले सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कंप्लीट हो चुका है। चलिए दोस्तों इसकी अब टेस्टिंग देखते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो roomheater है वो कितने बेहतरीन तरीके से बनकर तैयार हो चुका है। यहाँ पर मैंने एक जो है चेंजिंग किया है, यहाँ पर एक जो है मैंने वेरिएबल रेजिस्टेंस वाला रोटरी स्विच लगा दिया है। ये देखिए, ये जो रोटरी स्विच है बहुत ही आसानी से पाँच रुपये का आपको मिल जाएगा। सिर्फ आपको करना क्या है कि ये जो फ़ैन है इस फ़ैन के पॉजिटिव वाले वायर को काट देना है बीच से, और इसमें दो टर्मिनल मिलेंगे, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, और इसी पर आपको सोल्ड कर देना है। सिर्फ यहाँ से आप ये होगा कि आप जो है इसे ऑफ भी कर सकते हैं जो फ़ैन है, ताकि ये जो है गर्म हो जाए, फिर उसके बाद फ़ैन को चालू करें और अपने टेम्परेचर के हिसाब से जो फ़ैन है उसको तेज़ या फिर धीमा कर सकते हैं। थोड़ा बहुत तो ये जो है कम कर ही देगा और ऑफ तो कर ही देगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये तैयार हो चुका है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो सिंपली आपको ये जो प्लग है इसे आपको कहीं भी जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी आती है प्लग इन करना है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्लग इन हो गया है और ये जो है अब जो है ये हमारा जो एलिमेंट है वो ऑन हो गया और ये जो है जलने लगा। थोड़ी देर इसको जो है चलने देते हैं ताकि ये जो है थोड़ा गर्म हो जाए, फिर उसके बाद हम जो है फ़ैन यहाँ से चालू करेंगे। यहाँ से फ़ैन जो है बंद है, तो चलिए थोड़ा देर इंतजार कर लेते हैं, इसको गर्म होने देते हैं। चार पाँच मिनट लगेंगे, ये बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते होंगे कि इसके एलिमेंट्स में से जो है धुआं निकल रहा है, जो हीटिंग एलिमेंट है, क्योंकि ये जो है पहली बार चालू हो रहे हैं, इसलिए पहली बार जब चालू होता है तो इसमें से थोड़ा धुआं निकलता है। ये एक दो बार जब आप यूज कर लेंगे तो ये जो है धुआं नहीं निकलेगा और ये जो है काफ़ी अच्छे तरीके से हीट होगा साइलेंटली, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हीट आ रही है मेरे हाथ के पास, बहुत ज़्यादा ये गर्म हो चुका है, ठीक है। अब चलिए फैन को चालू करते हैं और देखते हैं कि इसमें से कैसा जो है हवा आता है। तो चलिए यहाँ से जो हमारा रोटरी स्विच है इसको हम ऑन करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि फ़ैन जो है चालू हो चुका है और दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर मेरे हाथों में गर्म हवाएं लग रही हैं। दोस्तों बहुत ही अच्छा ये हीट कर रहा है। आप तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैंतीस पैंतीस वाट के चार एलिमेंट लगे हुए हैं, काफ़ी अच्छा हीटिंग करेगा दोस्तों। आप इसे बनाकर घर में यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए इसे मैं छू दे रहा हूँ और कहीं भी जो है करंट नहीं है, तो ये जो है बिल्कुल सेफ है दोस्तों, एकदम हंड्रेड परसेंट आप इसे बनाकर यूज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा होने वाला है ये आपके घर के लिए। अभी मेरे पास टेम्परेचर मेजरमेंट करने वाला जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो नहीं है, वरना मैं यहाँ पर दिखाता कि यहाँ पर कितना ज़्यादा टेम्परेचर जो है हो चुका है। ये आपके सर्दियों में बहुत काम आने वाला है, आप जो है इसे बनाकर यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों आपको हमारे इस roomheater की वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कैसे नए और अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद।